हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको hibiscus प्लांट्स के बारे में बताऊंगी कि इस पे आपके बड्स नहीं आ रहे। अगर बड्स आते हैं तो फ्लावरिंग नहीं होती या येलो पत्तियाँ बहुत ज़्यादा गिर जाती हैं। आप यहाँ पे देखेंगे तो उनके बारे में मैं सारी आपको जानकारी दूंगी कि आप इसको क्या fertiliser दें कि हमारे यहाँ इसकी फ्लावरिंग बहुत अच्छी हो और हमारा प्लांट भी है जो बुशी बने। तो मेरे कई वीवर्स की क्वेरी आई है कि उनका प्लांट एक वाइन की तरह एक ही टहनी उनकी बढ़ रही है, पर अब आप उसे मत छेड़ो क्योंकि अब इसकी स्टिल पोजीशन आएगी। तो फरवरी के आसपास आप इसकी प्रूनिंग कर देंगे तो इसके अब जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखाती हूँ, मैंने यहाँ पे ये देखेंगे आप, मैंने यहाँ पे प्रूनिंग की हुई है तो यहाँ पे दो तीन टहनियाँ निकली हुई हैं। यहाँ पे प्रूनिंग की हुई है, ये मेरी की हुई है सितंबर के मंथ में की हुई प्रूनिंग है। तो इसलिए अभी आप इस प्लांट को अभी कुछ मत करो, बस ओनली आप इसको कैसा हमने fertiliser देना है, इसकी फ्लावरिंग हो और पत्तों की ग्रोथ भी अच्छी हो। तो उससे पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगी कि आप मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि जब भी मैं नई वीडियो डालूं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और शेयर और लाइक का बटन भी दबा दिया करें। फर्स्ट नंबर पे ये है कि अगर हमने पत्तियों की ग्रोथ लेनी है तो उसके लिए हम नाइट्रोजन की मात्रा ज़्यादा रखते हैं प्लांट्स में। नाइट्रोजन की मात्रा हमें काउ डंग से और काउ यूरिन से मिलती है, इसलिए आप fertiliser, ऑर्गेनिक fertiliser में काउ यूरिन और काउ डंग का यूज़ करें जो कि बहुत ही ज़्यादा डीकम्पोस्ट हो चुका है। वर्मी कंपोस्ट का भी आप यूज़ कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे है, अगर आपके बड्स, अब आप मेरे यहाँ देखेंगे कि बड्स बहुत आए हुए हैं प्लांट पे, और इसकी मैं update भी दूंगी जिस प्लांट को मैं ये जो मैं fertiliser मैंने बनाया है और उस पर उसने क्या रिजल्ट दिया है वो मैं आपको दिखाऊंगी। ये आप देखेंगे बिल्कुल मेरा प्लांट जो है बड से भरा हुआ है। एक गुड़हल के बारे में मैं आपको ये बता दूं कि इसका फूल एक दिन के लिए रहता है, दूसरे दिन ये ऐसे करके मुरझा के और गिर जाता है। तो इसके ज़्यादा से ज़्यादा बड्स बने और ज़्यादा से ज़्यादा फूल खिले, उसके लिए हमने जो चीज़ यूज़ करनी है पत्तियों के लिए मैंने बताया कि आप काउ डंग का, काउ यूरिन का और वर्मी कंपोस्ट का यूज़ करें। दूसरे नंबर पे ये है, अगर आप अपने प्लांट्स पे पानी देते हैं तो उसकी जो पीली पत्तियां गिरती हैं तो उनको आप हमेशा निकाल दें। अगर आप ये पीली पत्तियां नहीं निकालते, उसके साथ ही आप प्लांट में पानी दे देते हैं तो ये पत्तियां हम गल जाएंगी। गलने के बाद हमारे प्लांट को फंगस लग जाएगी, तो जो हमारे प्लांट के लिए अच्छी नहीं है। इसके लिए आप हमेशा इन येलो पत्तियों को निकालते रहें।
निकाल के सफाई कर दिया करें, उसके बाद आप पानी दें। दूसरा जो मेन पॉइंट मैं आपको बता रही हूँ इनकी, इसकी फ्लावरिंग के लिए, वो ये है कि आप इसको बनाना पील, जो ये बनाना जिसे हम खा के जिसके छिलके हम फेंक देते हैं वेस्ट करके, उस वेस्ट चीज़ को हम अगर यूज़ करते हैं लिक्विड के रूप में या ठोस के रूप में, तो आप देखेंगे कि हमारे जो भी फ्लावरिंग वाले फ्लावरिंग और फ्रूटिंग वाले प्लांट हैं उनमें बहुत अच्छी ग्रोथ हुई है। क्योंकि हमारे प्लांट्स को पत्तों के लिए नाइट्रोजन चाहिए और फ्लावरिंग और बड्स के लिए उसे हमेशा कैल्शियम और पोटाश और पोटाशियम की ज़रूरत है। हमें जो ये बनाना से है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा पोटाशियम मिलता है। इसके लिए आप चाहे तो आप लिक्विड भी बना सकते हैं और ठोस भी बना सकते हैं। वो दोनों ही तरह की मैं आपको बना के दिखाऊंगी कि आपने जल्दी से जल्दी कैसे हमारी fertiliser तैयार हो सकती है। ये ये बनाना के छिलके हैं, इनको हम अगर छोटा-छोटा काट लेंगे या बीट कर लेंगे, पर मेरे हिसाब से अगर आप काटते हैं तब भी हमारा fertiliser जो है एक सप्ताह में या पंद्रह दिन में बिल्कुल तैयार हो जाएगा। वो मैं आपको काट के दिखाती हूँ। उसे आप सुखा लें, ड्राई कर लें, तो आपका लिक्विड और ठोस fertiliser तैयार होगा। आप कोई भी प्लास्टिक का या कांच का या क्ले का, मिट्टी का कोई भी जार ले सकते हैं और उसमें आप आप बनाना के छिलके, और अगर हमारा बनाना बिल्कुल गल चुका है, खाने लायक नहीं है, अगर आप इसको डाल देते हैं, गुद्दे को भी डाल देते हैं, तो आप देखेंगे कि बहुत ही अच्छा fertiliser तैयार होगा। अगर आप एक दो केला इसमें वैसे भी डाल सकते हैं तो आप डाल दें, ताकि हमारा जो fertiliser है वो बहुत ही अच्छा बने और हमारे प्लांट्स के लिए जो बहुत अच्छी खुराक बने। ये हमारा बनेगा लिक्विड fertiliser. ये आप इसको एक सप्ताह के लिए रखते हैं या पंद्रह दिन के लिए रखते हैं तो आप देखेंगे कि इसका पानी ब्लैक होना शुरू हो गया है। तो आप इसको थोड़े से पानी में डाल के आप दे सकते हैं। गुड़हल के प्लांट के सभी फ्लावरिंग वाले प्लांट में आप फ्रूटिंग और फ्लावरिंग वाले प्लांट में इसको दे सकते हैं। हाँ, आप ये ध्यान रखें कि जो हमारा पौधा बिल्कुल छोटा होता है उसको आप डायरेक्ट मत दें, उसमें आप थोड़ा सा पानी मिक्स कर लें, चाहे टू के जी पानी आप उसमें ऐड कर लें, तो उसको आप पानी को आप अपने प्लांट। अब मैं आपको दिखाती हूँ जो मेरे पास fertiliser तैयार हो चुका है।
आप ये देखेंगे बिल्कुल ब्लैक हो चुका है पानी बनाना का, और बनाना भी बिल्कुल इसमें घुल चुके हैं। अगर आप नीचे देखेंगे बिल्कुल डिज़ोल्व हो चुके हैं। और ये मैंने पीस के रखा हुआ है बनाना को, तो क्योंकि हमारी ये सॉइल में बहुत जल्दी मिक्स हो जाएगा और हमारा fertiliser बहुत जल्दी प्लांट्स को पहुंचेगा। अब इसको आपने क्या करना है कि आपने तकरीबन टू के जी पानी में इसको डिज़ोल्व कर लेना है, मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आप सभी प्लांट्स में डाल दोगे ताकि हमारे प्लांट्स को अच्छी खुराक मिले। ये ना दिखाऊँ। आप अपने प्लांट्स में, खासकर गुड़हल के प्लांट में, अब हमारा टॉपिक जो है गुड़हल का प्लांट है, वैसे आप सभी इसको फ्लावर वाले प्लांट्स में दे सकते हैं, तो आप इतने अपने प्लांट्स को दें। आपने जो ये बनाना पील का पाउडर बनाया है उसे भी आप एक एक मुट्ठी के हिसाब से अपने प्लांट्स में दे सकते हैं। मेरी वीडियो आपको कैसी लगी आप ज़रूर मेरे कमेंट बॉक्स में आके मुझे बताएं, और लाइक व शेयर का बटन भी दबा दिया करें, शेयर भी किया करें, और साथ में आप मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें ताकि मैं और किसी नए टॉपिक के साथ आपके समक्ष आती रहूं। और इसी के साथ सभी को नमस्कार।